बोपाल के मिंटो हौल में संथ समागम हुआ है इस भी हमाई साथ एक साधू संथ है हम उनसे बात्चित करेंगे जो अपनी विश्चिस है महरा जी कहां से है हम जला मुरेना मद्धे प्रदेश ग्राम डॉंगर पुल लोदा से आई हैं और परंदावन के गुरू के चेले हैं और माला पर मद्धे प्रदेश में उत्तर प्रदेश में लगभग सीमा पर हमारा मासरम बना हुआ है छोटा सा आसरम है रादा किशन नाम का और यह तो बहुत कम है भारत का बोज उतारने के लिए मैं अकेला ही चंबल का सेर बना हूँ इसलिए भारती जनता पार्टी कौन है और भारत की पेंचान बनाने के लिए कलंक अवतारी जनमें और हिंदुस्तान में अगर भारती है अगर डारी रखा सकते हैं तो इस पर मैं संसूरन कर्फुगा कि अगर बावा डाडी रखाएंगे तो हिंदू इंदुस्तान रहेगा तो मुसलिमान डारी नहीं अगर छत्री देस में रहोगे तो तुम पंजाबी केलाओगे अगर दारी रहागे अगर किसी आस्रम में मिल गए तो बुरी भात ख़रेड दिये जाओगे इसे हिंदुस्तान कहते हैं और हम भारत माता की वलंडियों को उची पहुचाने के लिए सरकार इतना कारे करती है और छोटी सी चीज है विदेशों को इखटा करके वह ऐसी नीती बता दूगा कि यह कहेंगे कि महाराज जी एक बार हो गया वो जीवन में कुछ करने की जुरुत है यह नहीं देखते हैं जो भी होगा समाज के लिए करेंगे लेकिन बीजेपी ने जो किया है अभी तक पाकिस्तार उचल रहा था आज 1371 के तहत आज गाव गाव में देखिए कितनी सुस्ती और सांती पड़ी हुई है तो भारती है इतियास और एक कांग्रेस की इतियास में कोई नई की टिपड़ी है इस टिपड़ी के आधार पर 15 साल का इनों ने रिकोड़ दिया तो 15 साल में हमने भी कुछ ली लाएं कि इनके पास वीडियो के सेट हमारा पढ़ा हुआ है अगर सरकार हमारा वीडियो के सट वाइल कल बाइलर करता है और उसकी नेटलस नीज जो में नेग कि शूरी चंद्रतार है को में डाटने वाला हूं तो कभी नहीं हो सकता है कि इसमें इसलिए कि कॉंग्रेस की तरफ से कुछ पहले की बदाहिया दली ती 15 साल पहने का कॉंग्रेस में मेरे को बीजेपी बनाना सिकाया इसलिए का धन्यवाद करने आया हूं कि अगर तुम्ह गम में वो बीजेपी से की तारिफ करते हूँ नजर आए बहपाल से वेब दुनिया के लिए विकास की रिपोर्ट